हेलो, नमस्ते, मैं स्वस्थ हूँ, मस्थ हूँ और आसा करता हूँ, आप जहां कहीं पर भी हूँगे, स्वस्थ हूँगे, मस्थ हूँगे आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसे टैबलेट या मेडिसिन की बात करने जा रहा हूँ जो की यूरीकेसिट के लेवल को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इस मेडिसिन को फैबुक्सो स्टेट मेडिसिन के नाम से जानते हैं ये मेडिसिन जो है, ये नॉन प्यूरीन सेलेक्टिव जैंथिन ऑक्सिडेज इनिबिटर होते हैं जो की जैन्थिन और हाइपो जैन्थिन को यूरिक एसिड में कन्वर्ट होने से रोक देते हैं समाने भासा में कहें तो ये जो मेडिसिन होती है ये यूरिक एसिड के फार्मेशन को कम कर देती है इसकी जो है तीन स्टेंथ मार्केट में आती है और यह केवल टेबलेट फॉर्म में ही एवायलेबल है इसमें जो पहली स्टेंथ आती है वो 40 mg की आती है दूसरी जो है वो 80 mg की स्टेंथ आती है और तीसरा 120 mg की strength मार्केट में इसकी आती है यूज की बात करें तो फैबू स्टेट के जो भी medicines आते हैं मार्केट में वो मेंली दो जगह पर यूज किये जाते हैं पहला हाइपर यूरिसीमिया की case में यानि की यूरिकेसिट का लेवल हमारे blood में अगर नॉर्मल लेवल से जादा हो गया है दूसरा इसका इस्तेमाल gout में किया जाता है अगर पूर्सों में नॉर्मल लेवल की बात करें तो यूरिकेसिट का जो नॉर्मल लेवल होता है पूर्सों में वो होता है 2.5 mg पर डेसीलीटर से लेके 7 mg पर डेसीलीटर तक और अगर females में यूरिकेसिट की बात कर हैं तो किसी तरह की कोई problem नहीं होती लेकिन अगर यूरीक एसिट का लेवल normal level से ज्यादा हो जाय तो फिर कई सारी समस्याएं हो सकती है और अगर यह समस्या गंभीर हो जाती है तो ऐसे में इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है इस tablet को लेने का दूसरी चीज यह है कि डोज और डियुरेशन किसी भी मेडिसीं की वो डिपेंड करता है कि पेशन्ट को एक बिमारी है वो कितने दिन से है और किस अवस्था में है तो डोज और डियुरेशन जो है ये doctor ही decide करेगा और आप बात कर लेते हैं इसके side effects की तो इसके ज्यादा वैसे कुई बहुत ज्यादा side effects तो नहीं है कुछ सामान side effects हो सकते हैं जैसे nausea vomiting headache, आपका stomach pain तो इस तरह की समस्याएं किसी भी इंसान को हो सकती है अगर आपको इसको लेने के बाद कुछ भी इस तरह की समस्या आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से तुरण संपर्क करें कुछ किन लोगों को इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए तो सबसे पहले अगर किसी को हर्ट आटेक की मुण पहले कभी हो चुकी है तो और लोगों को भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जो लोग यलकोछल लेते हैं उन लोगहों को भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए अगर आप अलकोहल लेते हैं और डॉक्टर आपको ये दवा लिखता है तो एक बार डॉक्टर से जरूर बता दे कि आप अलकोहल अल्रेडी कंज्यूम कर रहे हैं ऐसी ही बेहतरीन वीडियो के लिए आप अरी प्लेलिस्ट को फॉलू कर सकते हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद